सिंगुम ब्लोक्सबा शेत्र के इंडी गडबंधन की जेमें प्रत्याशी जोभा मांजी ग्रामिन शेत्रों में लगतार चुनावी दौरा कर रही है राजनगर प्रकंड में वे जनता से रूबरू हुई उन्होंने कहा कि जनता इंडी गडबंधन की पक्ष में है और लोगों की भीड भी यह साफ बया कर रही है कि गडबंधन की जीत सुनशित है वही उनसे बात की हमारे सहियोगी मनोज कुमार ने सुनिये जार्खन मुक्ति मोर्चा के परतियासी जोबा माजी जी हमारे साथ है लगतार तपती धूप और गर्मी के बीच जनता से जन्द संपर का वियान लोगों से रूबरू हो रहे हैं उनकी समस्या भी सुनटा है मैडम हमारे साथ है इननी से जानने के पूश्चिस करेंगे मैडम देखिए आप केमरा को चारो तरफ घुमा देंगे तो इससे आपको अंदजा लगेगा क्या रुजान है और जहां तक परकृतिक गर्मी या धूप और यहां राजनित गरम दोनों बीचों से ये सिंग्भ कि हम एक है और इंडिया गडवंधन को भारी बहुमत से हम जीत करके दिल्ली तक पहुचाने का ये अमजनता एक मदता का ये रुजान है मैंद यह क्लाल है कि आप छेतर में गूम रही है सबसें वारा समझ्षा क्या दिख रहा है लेकि समझ्षा तो हमेशा कुछ ना कुछ रहता ही है हम उसको इस तरह से नहीं देखेंगे कि समझ्षा समय्षा लेगए उस समझ्षा को समधान करने के लिए अचुनावी मैदान म धिरे धिरे होता ही रहता है मैडम सीधे तोर पे कहना है कि ये लोहे का इलाका है और तपकर यहां से लोहा निकलता है उसी तरह मैडम जो है कि लगतार इस राजनितिक गर्मी और इस 45 डिगरी सिल्सियस में ये आम जनता से रूबरू हो रही है और सीधे तोर पे लोग इन से मिल रहे हैं अपनी समस्यां बता रही है लेकिन इस बार इन्होंने साब तोर पे दावा किया है कि इंडिया गटबंधन सिम्भूम सीट से निश्चे तोर पे जीतेगी अपने स्वयोगी रिशाब के साथ में मनोज कुमान निशेले बेन भारत सिम्भूम संसातिय छेत्र